हेलो स्टूडेंट्स एंड एस्पायरेंट्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel daily GS dose पर। हमेशा की तरह एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हो गए हैं अपने अपडेटेड कंटेंट और वीडियोस के साथ। तो आज का जो टॉपिक है वो आपने बहुत भली बखूबी आपने देख लिया होगा थंबनेल पे। आज हम बात करेंगे भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनामों की, यानी ऐसे कुछ निकनेम जो हमारे Indian Cities और Indian States को, यानी राज्य और शहरों को दे दिए जाते हैं, या कह सकते हैं जिन्हें अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो आज हम इन, इस इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे और मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये जो वीडियो है ये दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए परफेक्ट है फॉर लास्ट टाइम रिवीजन। अगर आप सारे ही exams के प्रिपरेशन कर रहे हैं जो अभी आने वाले हैं दो से तीन महीनों में, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रेम होके आता है। तो चलते हैं बिना वक्त गवाए सीधे अपने सवालों की तरफ। सामान्य ज्ञान यानी static gk के पोर्शन में ये टॉपिक आता है भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनाम। तो बात करते हैं पहले नाम की, ईश्वर का निवास स्थान, यानी english में बोले तो गॉड्स होम या गॉड्स अबोर्ड। तो किस सिटी या स्टेट को ये कहा जाता है? तो ये कहा जाता है प्रयागराज, यानी जिसे पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता है, ये शहर है उत्तर प्रदेश का, उसको कहते हैं ईश्वर का निवास स्थान। बात करते हैं अगले की, पांच नदियों की भूमि यानी लैंड ऑफ फाइव रिवर्स किसे कहते हैं? तो ये कहा जाता है पंजाब को। अगले पे चलते हैं, सात टापुओं का नगर यानी लैंड ऑफ सेवन आइलैंड्स की बात करें तो सात टापुओं का नगर कहा जाता है मुंबई को। अगले निकनेम पे चलते हैं। अगला जो है नो उपनाम है वो है बुनकरों का शहर। बुनकर माने जो बुनाई करते हैं, इनको english में वीवर्स कहते हैं। तो कह सकते हैं कि लैंड ऑफ वीवर्स किसे कहा जाता है, बुनकरों का शहर किसे कहा जाता है? तो पानीपत को कहा जाता है, हरियाणा में इसकी लोकेशन है। चलते हैं अंतरिक्ष का शहर यानी स्पेस सिटी किसे कहा जाता है। बड़ा ही खूबसूरत यूनिक निकनेम है ये। तो ये जो उपनाम है ये दिया गया है बैंगलोर को। अगले निकनेम पे चलते हैं डायमंड हार्बर। तो इसको english में भी डायमंड हार्बर ही कहा जाएगा। तो ऐसा कौन सा राज्य या शहर है भारत का जिसे दूसरे नाम से डायमंड हार्बर भी कहा जाता है? तो उसका नाम है कोलकाता। चलते अगले निकनेम पे, इलेक्ट्रॉनिक नगर यानी इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसे कहते हैं? तो इसको कहते हैं बैंगलोर को कहते हैं। अगले नाम पे चलते हैं त्योहारों का नगर यानी कि लैंड ऑफ फेस्टिवल्स किसे कहा जाता है या सिटी ऑफ फेस्टिवल्स किसे कहा जाता है? तो मदुरई को कहा जाता है। अगले इस पे चलते हैं, स्वर्ण मंदिर का शहर यानी कि सिटी ऑफ गोल्डन टेम्पल या गोल्डन टेम्पल सिटी। तो बहुत आसान सा निकनेम है ये, जहाँ पे गोल्डन टेम्पल की जो है लोकेशन है वो अमृतसर में, इसलिए सिटी ऑफ गोल्डन टेम्पल या गोल्डन टेम्पल सिटी भी अमृतसर को ही कहा जाता है। अगले निकनेम पे चलते हैं, महलों का शहर यानी लैंड ऑफ फोर्ट्स या सिटी ऑफ फोर्ट्स किसे कहा जाता है? तो इसका जो जवाब है वो है कोलकाता। अगले निकनेम पे चलते हैं, नवाबों का शहर यानी सिटी ऑफ नवाब्स किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लखनऊ को, जो कि राजधानी भी है उत्तर प्रदेश की। बात करते हैं अगले निकनेम की, इस्पात नगरी। इस्पात को english में कहा जाता है स्टील। इन स्टील के बर्तनों में अक्सर हम रोजमर्रा के भोजन का ग्रहण करते हैं स्टील के बर्तनों में, उसी स्टील की बात हो रही है। तो स्टील सिटी किसे कहते हैं, भारत में क्या है स्टील सिटी का दूसरा नाम? तो नाम है इसका जमशेदपुर। अगले निकनेम पे चलते हैं, पर्वतों की रानी यानी क्वीन ऑफ हिल्स किसे कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ हिल्स कहते हैं हम मसूरी को। अगले निकनेम पे चलते हैं, रैलियों का नगर, सिटी ऑफ रैलीज या मार्चेस, तो किसे कहते हैं? जहाँ पे पूरे देश भर की सबसे ज़्यादा रैलियां होती हैं, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मार्च होती हैं, जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग विद्रोह में या किसी की प्रशंसा में रैलियां निकालते हैं, तो ये कहाँ होती हैं सबसे ज़्यादा? ये होती हैं नई दिल्ली में। बात करते हैं अगले निकनेम की। अगला निकनेम है भारत का प्रवेश द्वार यानी एंट्री गेट ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? बड़ा ही यूनिक सा निकनेम है ये, तो एंट्री गेट ऑफ इंडिया कहा जाता है मुंबई को। अगले निकनेम पे चलते हैं, पूर्व का वेनिस यानी कि ईस्ट वेनिस ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो कोची को कहते हैं हम, ईस्ट वेनिस ऑफ इंडिया। अगले निकनेम पे चलते हैं, भारत का पिट्सबर्ग किसे कहा जाता है? पिट्सबर्ग ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं जमशेदपुर को। नेक्स्ट उस पे चलते हैं, भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो मैनचेस्टर ऑफ इंडिया जो है उसका नाम है अहमदाबाद। पे चलते हैं, अगला निकनेम कह रहा है मसालों का बगीचा किसे कहते हैं? तो केरल को कहा जाता है मसालों का बगीचा। बात करते हैं अगले निकनेम की, गुलाबी नगरी किसे कहते हैं? तो बहुत आसान सा सवाल है, सब में पूछा भी गया है ये कि पिंक सिटी किसे कहते हैं? तो जो जयपुर है उसे पिंक सिटी कहा जाता है भारत का। अगले निकनेम पे चलते हैं, queen of Deccan. Queen of Deccan किसे कहते हैं? तो क्वीन ऑफ डेक्कन की बात करें तो पुणे यानी महाराष्ट्र में जो पड़ती है पुणे सिटी, उसको हम कहते हैं क्वीन ऑफ डेक्कन। अगले निकनेम पे चलते हैं, भारत का हॉलीवुड किसे कहा जाता है? तो मुंबई को कहा जाता है भारत का हॉलीवुड। अगले निकनेम पे चलते हैं, झीलों का नगर यानी सिटी ऑफ लेक्स, इसको किसे कहते हैं? तो श्रीनगर को कहते हैं सिटी ऑफ लेक्स। बात करते हैं अगले निकनेम की, फल उद्यानों का स्वर्ग यानी इंग्लिश में बात करें तो हेवन्स ऑफ फ्रूट फार्म्स। तो ये जो फ्रूट्स के फार्म है, इनका स्वर्ग किसको कहा जाता है? तो सिक्किम को कहा जाता है फल उद्यानों का स्वर्ग। इसी तरह से ये जो सवाल है एज इट इज बन के आते हैं paper में और चार ऑप्शंस दे दिए जाते हैं, हमें सिलेक्शन करना होता है कि कौन सा जो जवाब है वो बिल्कुल सही है। और जब हम ये निकनेम सारे जाने होंगे तो हमें बिल्कुल भी कठिनाई नहीं आएगी उन जवाबों को सही उत्तर के साथ मार्क करने में। चलते हैं अगले निकनेम पे। अगला निकनेम कह रहा है पहाड़ी की मलिका, किसे कहा जाता है पहाड़ी की मलिका? तो बात हो रही है यहाँ नेतरहाट की, नेतरहाट को कहा जाता है पहाड़ी की मलिका। बात करते हैं अगले निकनेम की, भारत का डेट्रॉइट, तो इंडियाज डेट्रॉइट किसको कहते हैं? पीथमपुर को कहते हैं। नेक्स्ट निकनेम पूर्व का पूर्व का पेरिस। अभी हमने बात करी थी कि ईस्ट वेनिस की बात की थी, पूर्व का वेनिस की बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं east east Paris of India. तो पेरिस ऑफ ईस्ट किसे कहते हैं इंडिया का? जयपुर को कहते हैं। अगले निकनेम पे चलते हैं, सॉल्ट सिटी कहते हैं, किसे कहते हैं? तो सॉल्ट सिटी तो बहुत इजी है, पता है कि यहाँ पे जो है नमक आंदोलन भी हुआ था। तो ये सॉल्ट सत्याग्रह जो हुआ था, ये सारा जो पूरा एक किस्सा है, कह सकते हैं कि इसका लोकेशन भी वही रहा है, वही एक तरह से सेंटर रहा है। तो गुजरात जो है उसका नाम है निकनेम सॉल्ट सिटी। अगले निकनेम पे चलते हैं, अगला निकनेम है सोया प्रदेश। तो सोया प्रदेश किसे कहते हैं? मध्य प्रदेश को कहते हैं सोया प्रदेश। नेक्स्ट निकनेम पे चलते हैं मलय का देश। तो बात मलय यहाँ से हो रहा है, मलय एक लैंग्वेज का नाम है, मलयालम आप मलय भी कह सकते हैं। तो कहाँ पे उसको क्या कहा जाता है? कर्नाटक को कहा जाता है मलय का देश। People also who reside in Karnataka are called Malay. Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट जो निकनेम है दक्षिण भारत की गंगा, यानी Ganga of South India. South India की गंगा कहा जाता है कावेरी को। अगले निकनेम पे चलते हैं काली नदी, ब्लैक रिवर किसको कहते हैं? शारदा को कहते हैं काली नदी। अगले निकनेम पे चलते हैं ब्लू माउंटेन। तो नीलगिरी की पहाड़ी, कितना कितना नाम से ही ऑब्वियस है, कितना नाम से ही स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि नीलगिरी की पहाड़ियों को ही हम ब्लू माउंटेन कहेंगे। अगर ऑप्शन में चार ऑप्शन में से नीलगिरी की पहाड़ियां रहेंगी तो इस सवाल को बहुत सहजता से ही आप सही उत्तर के साथ मार्क कर सकते हैं। बात करें अगले निकनेम की, एशिया के अंडों की टोकरी, यानी कि एग ट्रे ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? कितना ही खूबसूरत निकनेम है, यूनिक निकनेम है अपने आप में। तो ये बात हो रही है आंध्र प्रदेश को कहा जाता है एशिया के अंडों की टोकरी। नेक्स्ट निकनेम पे चलते हैं राजस्थान का हृदय यानी हार्ट ऑफ राजस्थान अजमेर को कहते हैं। बात करें नेक्स्ट निकनेम की, सुरमा नगरी। सुरमा का संबंध यहाँ काजल से है। काजल और सुरमा एक साथ इनको जोड़ा जाता है, इनको इस्तेमाल किया जाता है आंखों में लगाने के लिए, उनकी सुंदरता को बढ़ाने के लिए। तो सुरमा नगरी किसको कहते हैं? बरेली को कहते हैं। चलते हैं अगले निकनेम पे, खुशबुओं का शहर यानी सिटी ऑफ सेंस और स्मेल्स किसको कहते हैं? तो ये कहते हैं कन्नौज को। बात करते हैं अपने अगले निकनेम की, काशी की बहन यानी सिटी ऑफ काशी किसे कहते हैं? वो गाजीपुर को कहते हैं। अगले निकनेम पे चलते हैं लीची नगर, सिटी ऑफ लीचीज, तो ये होती है देहरादून। देहरादून का निकनेम है लीची नगर। बात करते हैं अगले निकनेम की, राजस्थान का शिमला। देख रहे हैं आप यूनिकनेस कितना ज़्यादा। इसी तरह से जब सवाल में आ जाए तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे कि बात शिमला की हो रही है या राजस्थान की। फिलहाल यहाँ बात ना शिमला की हो रही है ना राजस्थान की, यहाँ पे इस ऐसी जगह की बात हो रही है जो राजस्थान में तो है पर वहाँ का जो माहौल है, वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो शिमला जैसा है। यानी राजस्थान का शिमला जो है वो कहा जाता है माउंट आबू को। चलते हैं अगले निकनेम पे, कर्नाटक का रत्न किसे कहा जाता है? तो रत्न क्या है? कर्नाटक का मैसूर। अगले निकनेम पे चलते हैं अरब सागर की रानी। तो अरब सागर की रानी अरेबियन सी की जो कह सकते हैं क्वीन ऑफ अरेबियन सी जो है कोची है। नेक्स्ट निकनेम भारत का स्विट्जरलैंड, ये बहुत ऑफन पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत अक्सर पूछा गया है ये पेपर्स में। तो भारत का स्विट्जरलैंड कहते हैं कश्मीर को। बात करें पूर्व का स्कॉटलैंड, हमने बात कर ली वेनिस की, बात कर ली पेरिस की, सब ईस्ट के ही हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि ईस्ट का स्कॉटलैंड क्या है भारत के लिए, तो ये है मेघालय। बात करते हैं अगले निकनेम की, उत्तर भारत का मैनचेस्टर क्या है? तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर है कानपुर। अगले सवाल पे चलते हैं, मंदिरों और घाटों का नगर यानी सिटी ऑफ टेम्पल्स किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वाराणसी यानी बनारस को। अगले निकनेम पे चलते हैं, धान का डलिया।
यानी बास्केट ऑफ राइस। धान को जब जब बोया जाता है चावल तो उसको धान कहते हैं। तो धान का डलिया किसे कहा जाता है, किस शहर को कहा जाता है? तो ये छत्तीसगढ़ को कहा जाता है राज्य में। चलते हैं अगले निकनेम पे। भारत का पेरिस किसे कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है, इस पर हमने बात कर ली है। मेघों का घर किसे कहा जाता है? तो नाम से ही स्पष्ट है, मेघालय को कहा जाता है मेघों का घर यानी बादलों का घर। बात करें बगीचों का शहर यानी सिटी ऑफ गार्डन्स, ये किसे कहा जाता है? कपूरथला को कहा जाता है। बात करें कि पृथ्वी का स्वर्ग किसे कहा जाता है, सबसे आसान सवाल आज के वीडियो का ये है श्रीनगर। इसके बाद चलते हैं पहाड़ों की नगरी किसे कहा जाता है? तो डंगूरपुर को कहा जाता है पहाड़ों की नगरी। भारत का उद्यान जो है बैंगलोर है। बैंगलोर का जो निकनेम है यानी उपनाम है उसे हम भारत का उद्यान भी कहते हैं, गार्डन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। भारत का बोस्टन किसे कहते हैं? बहुत सारे शहरों की बात हो गई, भारत का पेरिस जो है, भारत का वेनिस क्या है। अब बात कर रहे हैं भारत के बॉस्टन की, तो बॉस्टन क्या है भारत का? अहमदाबाद। इसके बाद गोल्डन सिटी कैसे कहते हैं? तो गोल्डन सिटी अमृतसर, अभी अपने नाम से ही स्पष्ट है क्योंकि वहाँ गोल्डन टेम्पल का लोकेशन पाया जाता है। सूती वस्त्रों की राजधानी, तो कॉटन क्लोथ्स की जो कह सकते हैं कि जो कैपिटल है वो कहाँ रिसाइड करती है? तो वो रिसाइड करती है मुंबई में। पवित्र नदी यानी एकदम प्योरीफाइड रिवर आप कह सकते हैं, एकदम पवित्र रिवर, पायस रिवर कह सकते हैं इंग्लिश में। तो इंग्लिश में ये पायस रिवर के रूप से अगर आएगा नाम के स्पष्टता से आएगा ये प्रश्न, तो आप इसका जो सही जवाब है वो मार्क करेंगे गंगा। अगले निकनेम पे चलते हैं, बिहार का शोक। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, आ, कह सकते हैं कि पेपरों में इनके कई बार आने की हमने ऑब्जर्वेशन किया है, तब इस निकनेम को हम लेके आए इस वीडियो में। तो सौरो ऑफ बिहार, बिहार का शोक जो है वो हम कोसी नदी को कहते हैं। बात करें वृद्ध गंगा की, तो वृद्ध गंगा को गोदावरी कहते हैं या गोदावरी को वृद्ध गंगा कहते हैं। पश्चिम बंगाल का शोक बात करें कि सौरो ऑफ वेस्ट बंगाल, तो ये कौन सी नदी है? दामोदर नदी को कहते हैं पश्चिम बंगाल का शोक। कोट्टायम की दादी, कितना यूनिक अपने आप में है ये निकनेम, ये उपनाम अपने आप में कितना यूनिक है। कोट्टायम की दादी किसे कहते हैं? तो ये मलयाला को कहते हैं। जुड़वा नगर यानी ट्विन सिटीज किसको कहते हैं? हैदराबाद और सिकंदराबाद को कहते हैं जुड़वा नगर। ताला नगरी यानी सिटी ऑफ लॉक्स किसे कहते हैं? अलीगढ़ को कहते हैं। वहाँ के ताले बहुत मशहूर हैं। कई जो ये जो राज्य हैं, ये जो शहर हैं, कई राज्यों और शहरों की जो कुछ चीज़ें फेमस होती हैं, यानी कुछ चीज़ें वहाँ की जो मशहूर होती हैं, उन्हीं के नाम पे उनके जो है उपनाम रख दिए जाते हैं। इस वजह से भी कई उपनाम पड़ जाते हैं शहरों के और राज्यों के, और कहीं ना कहीं फिर जब वो पेपर में आते हैं तो हमारे लिए वो एक तरह का static हिंदी का पार्ट बन जाता है। चलते हैं अगले उस पर, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा, यानी कि ऐसा चौराहा, ऐसा टर्न अराउंड जहाँ पे सारे जो नहीं सारे तो मतलब जो मेन मेन जो हमारे नेशनल हाईवे हैं वो मीट करते हैं। इसका बहुत ही अच्छा सा जवाब है, इसका जवाब है कानपुर, और कानपुर को ही कहा जाता है राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा यानी turn around of national highways. Next nickname पे चलते हैं, पेठा नगरी किसे कहा जाता है? बहुत ही सरल सा जवाब है, आगरा को कहा जाता है पेठा नगरी। भारत का टॉलीवुड किसे कहा जाता है? अभी हमने बात किया कि भारत का हॉलीवुड जो है वो मुंबई है, लेकिन भारत का जो टॉलीवुड है वो है कोलकाता। वन नगर यानी फॉरेस्ट सिटी किसे कहते हैं? तो देहरादून को कहते हैं फॉरेस्ट सिटी।
सूर्य नगरी किसे कहते हैं? सूर्य नगरी का नाम है जोधपुर। और राजस्थान का गौरव, तो राजस्थान का जो गौरव यानी प्राउड ऑफ राजस्थान है वो है चित्तौड़गढ़। कोयला नगरी की बात करें तो धनबाद को कहते हैं कोयला नगरी। और इसी के साथ हमारे ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट निकनेम्स थे Indian Cities और Indian States के, यानी कि जो भौगोलिक उपनाम मिले हैं कुछ राज्यों को भारत के और कुछ शहरों को, वो अपने आप में बहुत एक उनका महात्म है, उनका एक बहुत इम्पॉर्टेंस है। और ये इम्पॉर्टेंस हमारे लिए इस मायने में ज़रूरी है क्योंकि इन्हीं के तरह से हमारे क्वेश्चंस जो है paper में फ्रेम हो जाते हैं। इसलिए इन क्वेश्चंस में कहीं पे भी गड़बड़ी ना हो और आंसर्स आपको बिल्कुल अच्छे से आते हों, यही हम कामना करते हैं। और इसी उम्मीद के साथ हम ये भी मानते हैं कि आपने हमारे पूरे वीडियो को बहुत मन से देखा होगा, सवालों को समझा होगा, जवाबों को जाना होगा। और अपनी आपकी कोई भी क्वेरी या डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल फ्रीली हमें बता सकते हैं। हम उम्मीद करेंगे कि आपने इन वीडियो को देखा होगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए बूस्ट योर प्रिपरेशन। जय हिंद, जय Bharat. Thank you for watching our video and subscribe our channel Daily GS Dose. Keep staying.